बिस्मिल्ला रमान रहीम असलाम लएकुम वियस वैलकम टू माई यूट्यूब चैनल आई होप आप सब ठीक होंगे आज आपके साथ मैं रम्दान स्पेशल एक रेसिपी शेयर कर रही हूं क्योंके रम्दान आने वाला है तो उसमें होते हैं कि हम यह रेसिपी त्यार करके इसको सेरी के लिए रख सकते हैं और फिर उसमें हमारा यह टाइम जो हो सेव हो जाता है और उसको हम निकालके त्यार कर लेते हैं तो जो रेसिपी है वो है बल वाले पराठे बल वाले पराठे बनाने के लिए जो इंग्रीडियंट्स हमें चाहिए उसमें हमने लिया है दे तो इसमें ये बहुत ही अच्छी पैकिंग में आता है, जो टेंड्ग में जब गी आती है तो उनको खोलना भी मुश्किल होता है। लेकिन इस तरह से इसकी पैकिंग है तो इसको खोलना बन तरना डेली आम यूज के लिए इसको इसमाल कर सकते हैं और अबल देशी घी लेने की वज़ा ये है कि इसमें जो एक बाद रफ़ाय होते है कि देशी घी की जीपसी एक समेल होती है इसकी वज़ा से बचे उसमें खाना वगार अपसन नहीं करते लेकिन यह है कि इसमें इसकी बिल्कुल भी हीक नहीं है और यह देखें बहुत अच्छा दानेदार यह गी है और इसमें कोई भी आप रैसी भी बनाएं तो वह बहुत हैल्दी और अच्छी बनती है और रमजान में होते हैं कि अगर हम देशी घी से पराठे त्यार करके सहरी में खाएंगे तो उससे हमारा सारा दिन जो है वह काफी अनर्जाटिक गुजरता है और मोस्ली यही समझा जाता है कि जो घी वगारा है वह फैट्स जो हैं वह हेल्थ के लिए अच्छे नहीं हैं लेकिन देश घी और स्पैशली अवल देशी घी में चीज बनाने का इनक कोई भी रैसिपी बनाने का फायदा यह होता है कि इस देशी घी में वाइटामन ए वा이टामन डी वाइटामन ई और वाइटामन के हैं इस नहीं हमारी जो इम्यूनिटी होती है वह काफी स्ट्रॉंग हो जाती है और हमारी skin के लिए हमारे hair के लिए बहुत अच्छा है देसीगी और health जो overall health है वो हमारी अच्छी होती है और जो stubborn fat होती है ये उसको भी burn करके हमारे weight loss के लिए भी बहुत helpful होता है और हमारे जो joints हैं उनको ये lubricate करता है उससे हमारे जो joints हैं जो joints हैं वो strong हो जाते हैं तो इसलिए हम जो अपने आजबाल वाले प्राठे बनाएंगे उसको हमने तियार करना है अवल और्गानिक देसी घी में जो के नमबर वन और बेस्ट घी है और इससे बनाने से हो गई बचे भी शौक से खाएंगे इसमें कोई हीक वगारा जो स्मेल है वो इस तरह की नहीं आ आएंगे बाकी के जो उन्ग्रेडियन्ट है उसमें हमने वन कप मैदा ले लिया है और वन कप ही हमने जो नौर्मल आठा है आप फाइन आठा लेना चाहें मूले ले में रेगुलर जो आठा चकीका वो लिया है और दो त्यार करने के लिए उन फोर्थ कप कुकिंग और ले तो सबसे पहले हम पराठो केलिए आटा गूंते हैं पराठो ले पराठो का आटा त्यार Sind recaps दुर्वूं में अब जिसन तरह से हम नॉर्मल आटा गुनते हैं उससरा से हमने पानी के साथ इसकी डोव त्यार करना है इसको मिक्स करना है और हमने बहुत स्मूथ इसकी डोव बना लिनी है फिर हम इसके जो लेयर्स वगरा बनाएंगे उसमें हमने अवल देसी घी लगाएंगे जो के औरगैनिक है और अवल की जो प्रॉडक्ट्स हैं ये आप ओनलाइन भी परचेज कर सकते हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका नंबर आपको दे दूँगी और आप ये सब्सक्रिपीज और खाएं क्योंकि ये है कि उसमें हमें अभादत करनी होती है रमजान में और हमें उसके लिए नर्जी की जुरद होती है तो उसके लिए जो अब देसीगी है ये बैस्ट है तो अब हमने इस तरह से वह पराटों की त्यार कर रहे जिस धरी से हम नॉर्मल रेडी हो चुकी है हमने जिस तरह से नॉर्मल अटा गूनना है इस तरह से ये पानी लगाते जाना है और इसको गून लेना है अब ये हमारी डो जो है वो त्यार होने वाली है और अब हमने इसको कवर करके 20 मिनट के लिए रख देंगे उसके बाद हम इसके बल वाले प्राठ का आठा रखे हमें 20 मिनट हो गए है और ये रेडी हो गया है अब प्रठा बनाने के लिए तो हमने डो को ऐसे रखना है इसके हमने बॉल्स बना लेने हैं पहले जितना बड़ा आपने पेड़ा बनाना है उस साइज में हम एक पेड़ा त्यार कर लेंगे इस तरह से थोड़ा सा हमने एक्स्ट्रा मैदा लिया है डस्ट करने के लिए तवा जो है वो हमने गरम होने के लिए रख देना है साथ में हमने अवल देशी घी ले लिया है इसके लियर्स में लगाने के लिए आप अपने च्वाइस के साब से बड़ा अगर आपने प्राठा बनाना है तो बड़ा बना लें अगर छोटा बनाना चाहते हैं तो छोटे बना लें इस तरह से हमने एक इसका रोटी बेल लेनी है बारी के एक रोटी बेलने के बाद हम एक ब्रश की मदद से इस प्राठे के उपर अवल देशी घी की इस तरह से एक लेयर लगाएंगे सारा हमने उपर एक देशी घी जो है अवल का वो अप्लाए कर देना है अवल की जो है प्रोड़क्ट्स और्गैनिक इनमें इनके शेहद भी अवेलेबल है अगर आप इनको ओनलाइन मंगवाना चाहते हैं शेहद या देशी घी तो आप इनको ओनलाइन ओर करें और इनकी क प्राठे के उपर सारा घी लगा दिया है अबल देशी घी लगाने के बाद अब हम इसके उपर मैदा डस्ट करेंगे मैदा डस्ट करने के बाद हमने इसको एक साइड से कट लगा देना है इस तरह से आप पिजा कटर से भी लगा सकते हैं, अगर आपके पास पिजा कटर नहीं है, तो आप इसको नाइफ के साथ भी कट लगा सकते हैं, तो कट लगाने के बाद हमने इसको ऐसे पकड़ना है, एक कनारे से, और इस तरह से रोल करते जाना है, आप इस तरह से हमने पूरा प्राठा है उसको रोल कर लेना है, इसकी यह जो है वो लेयर्स बन जाएंगी, अब यह हमने प्राठा वो रोल कर लिया है, अब आप इसकी लेयर्स को हम इस तरह से खोल लेंगे, ऐसे, ऐसे लेयर्स खोलने के बाद हम इसको जिस तरह सी फूल होता है ना इस तरह से हमने इसको लेयर्स को करने के बाद इसको दुबारा से एक बॉल की तरह यूँ बना देना है ऐसे कि अब हम इसकी एक फिर से रोटी बेल लेंगे हम इसका बारास kangra से एक रोटी बेल के त्यार कर ली है तवा गरम हो गया है अब हमस्को ऊपर डालें गये इसको पकाएंगे करवव ऋमारा ग्रम हो गैंगे जो पराठा बेला था उसको ढाल देना है और अंच जो है वो बहुत ज्याधा तेजह नहीं रखनी कि इसको ईंब ऐसके से पहले पकाना है और बाद में इसके उपर देशी घी लगाएंगे हमें इसके लियर्रस में भी लगाया था था mouvement कके इसके अरोमा और अजाइके के लिए तब हमें इस एक साइट से पकने देना है ये साइट से फिराठक पक गया हमें इसे टर्न कर लेंगे इस तरह से हल्का सा से प्रेस करेंगे अब हम इसके उपर अवल देशी घी लगाएंगे इस तरह से अब हमने इसको दुनों साइड़ों से इसको पका लेना है अवल देशी घी से हमारे बालदार पराठे रेडी हो चुके हैं और यह देखें इसकी बहुत अच्छी लेयर्स बनी है और बहुत अच्छा इसका अरोमा आ रहा है बहुत अच्छी खुश्बू है और बहुत ही मज़ेदार खाने अवल देशी घी में त्यार होते हैं आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका नमबर दिया हुए कॉंटेक्ट नमबर ऑनलाइन ओर्डर के लिए नमबर लें वहां से और ऑनलाइन इनकी प्रोड़क्ट्स ओर्डर करें और मज़े की रेसिपी ज्यार करें अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें थैंक यू